अक्सर होता है कि गुथा हुआ आटा बच जाता है और कभी-कभी उस गुथे हुए आटे से रोटी भी बनाने का मन नहीं करता। तो अगर आपके पास भी गुथा हुआ आटा बच जाए तो आप भी इस प्रकार से मज़ेदार से टेस्टी सी रेसिपी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ गुथे हुए आटे की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। मेरे पास कुछ टमाटर भी है तो मैं उस टमाटर से इस रेसिपी को और भी ज़्यादा चटपटा बनाने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा गुथा हुआ आटा। मेरे पास पहले से ये आटा बचा हुआ था तो इसे मैं रख देती हूँ साइड में। एक कटोरी में हम ले लेंगे लगभग आधा कटोरी बेसन और इसे हम पानी डाल करके अच्छी तरीके से घोल लेंगे। तो मैंने जितना बेसन लिया है बस उतनी ही मात्रा में मैंने पानी का भी इस्तेमाल किया और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें लगभग दो से तीन चम्मच पानी डाल करके इसे फिर से हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने बैटर को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। इसे हम रख देंगे साइड में। अब जो हमने आटे रखे हैं उसके हम मीडियम साइज़ के लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का लोई बना लिया है। इसके हम ऊपर नीचे सूखा आटा लगा लेंगे और इसे हम अच्छे तरीके से बेल लेंगे। तो हमें इसे एकदम पतला नहीं करना है, बस हल्का सा इसे मोटा ही रखना है। बस हल्के हाथों से दबाते हुए इसे हम अच्छे तरीके से बेल लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे तरीके से बेल करके तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक बर्तन लेंगे गैस पर, उस पर हम डाल देंगे एक चम्मच तेल और तेल को इस कढ़ाई पे हम अच्छे तरीके से फैला लेंगे। इसके बाद मैंने दो टमाटर लिए हैं, उसे इस प्रकार से गोल गोल पीसेस में कट कर लिया है। एकदम पतला नहीं है, बस हल्का सा मोटाई में मैंने इसे काट लिया है। तो इसी प्रकार हम सारे टमाटर को इसमें इस प्रकार से डाल देंगे, एक गोल रिंग के जैसे, और इसे हम एकदम लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा नमक चुटकी भर, इसी के साथ मैंने इसमें चुटकी भर काली मिर्च छिड़क दी है और इसी के साथ मैंने इसमें चुटकी भर लाल मिर्च का पाउडर।
सारी चीज़ों को हम एकदम लो फ्लेम पर सिर्फ एक मिनट तक के पका लेंगे। इसके बाद जो हमने बैटर बना करके रखा है बेसन का, उसे हम इस।
टमाटर में इस प्रकार से डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे बेसन को डाल दिया है और इसे हम एकदम लो फ्लेम पर सिर्फ एक मिनट तक के पकने देंगे। जब बेसन को एक मिनट तक के पका लेंगे, उसके बाद इसमें हमने जो रोटी बेल करके रखी है उसके ऊपर में इस प्रकार से डाल देंगे। तो मेरी रोटी थोड़ी सी बड़ी हो गई थी, इसलिए इसका किनारा हल्का सा चिपक गया। इसे हम लगभग दो से तीन मिनट तक के पका लेंगे। उसके बाद इसमें हम एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे और उस तेल को हम रोटी पे अच्छी तरीके से फैला लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने रोटी पर इसे अच्छे तरीके से फैला लिया है। अब इसके ऊपर हम एक प्लेट रखेंगे और इसे हम पलट लेंगे। मैंने यहाँ पर एल्यूमिनियम की कढ़ाई का इस्तेमाल किया। अगर आपके पास नॉनस्टिक पैन हो तो बहुत ही अच्छा बनेगा यह रेसिपी। एल्यूमिनियम की कढ़ाई में ज़्यादातर सब्जियाँ चिपक जाती हैं, तो मेरा टमाटर हल्का सा इस पर चिपक गया था, लेकिन नॉनस्टिक पैन पर यह बहुत अच्छे तरीके से बनेगा। अब इसे हम पलट करके फिर से सेकने के लिए डाल देंगे। तो इसके किनारे में हम हल्का सा तेल और डाल देंगे।
अगर आपके पास नॉनस्टिक पैन है तो आप बिल्कुल इस रेसिपी को नॉनस्टिक पैन पर ही बनाएं। यहाँ पर मैंने तेल को अच्छी तरीके से डाल लिया है। इसके बाद इसे हम हल्के हाथों से दबाते हुए धीमी धीमे आंच पर फिर से सेक लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये हल्का सा सीख चुका है। अब इसमें हम क्या करेंगे, चुटकी भर चिली फ्लेक्स डालेंगे। इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे लगभग एक से डेढ़ चम्मच के करीब मेयोनीज डालेंगे और इसे हम इसमें फैला लेंगे। तो मैंने लगभग डेढ़ चम्मच के करीब इसमें मेयोनीज़ का इस्तेमाल किया है। इसे हम अच्छी तरीके से फैला लेंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे लगभग एक से दो चम्मच के करीब टोमेटो केचप। इसे भी हम इसके साथ मिक्स करते हुए अच्छी तरीके से फैला लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से फैला लिए। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पत्ता गोभी कटा हुआ। पत्ते गोभी को मैंने लंबे लंबे स्लाइस में काट लिया। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसके जगह प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने लगभग आधा शिमला मिर्च लिया है, उसे भी मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है। इसे भी हम इसमें इस प्रकार से डाल देंगे और इसे हम पकने देंगे लगभग दो मिनट तक के। ये बहुत हेल्दी सी रेसिपी है, इसलिए हम सब्जियों को ज़्यादा पका नहीं रहे हैं। अगर आपको सब्ज़ी को ज़्यादा पकाना है तो आप इसे थोड़ी देर तक के और पका सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी टेस्टी सी रेसिपी बन करके तैयार है। इसे आप फैमिली के साथ एंजॉय करें, बच्चे भी बहुत ही मज़े के साथ खाएंगे। और अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.